जय हिंद, नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। बैंकों में सैलरी और पेंशन अकाउंट खुलवाने पर बैंक इन अकाउंट के ऊपर एक्स्ट्रा फैसिलिटीज़ देती है। अब एक सर्विंग सोल्जर हो चाहे एक एक्स सर्विसमैन हो, वो भी इन बैंकों के अंदर अपना सैलरी और पेंशन अकाउंट खुलवा सकते हैं। तो अक्सर यह सवाल पूछा जाता है कि कौन-कौन सी बैंक है जो ये सैलरी और पेंशन अकाउंट के ऊपर एक्स्ट्रा बेनिफिट देती है। तो मैं आज इस वीडियो में उन बैंक का नाम लेके आया हूं जो डिफेंस सैलरी पैकेज या इसके जैसा ही अकाउंट खोलती है और उनमें पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस से लेके तमाम ऐसी सुविधाएं देती है जो एक नॉर्मल करंट और सेविंग अकाउंट के ऊपर नहीं दी जाती है। तो यहाँ पे जितने भी मोस्ट पॉपुलर बैंक्स हैं इनके बारे में मैं आपको एक एक करके बताऊंगा कि कौन सी बैंक में जो सैलरी और डिफेंस पेंशनर्स के लिए DSP Account खोला जाता है तो उसके पैकेज का नाम क्या है। तो आप सबसे most popular bank State Bank of India के बारे में तो सुनते ही आए हो, उसमें DSP Account खुलता है यानी डिफेंस सैलरी पैकेज। ये उस पैकेज का नाम है, उस स्कीम का नाम है। और डीएसपी का जब भी नाम आता है तो हम सभी बैंकों में DSP Account को ही मान लेते हैं, लेकिन हर एक बैंक की इस योजना का अलग-अलग नाम है। DSP Account केवल स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खुलता है। इसी प्रकार पंजाब नेशनल बैंक की बात करें तो इस स्कीम का नाम है पीएनबी रक्षक प्लस स्कीम। ये जीरो बैलेंस सैलरी और पेंशन अकाउंट होता है सर्विंग और नॉन सर्विंग डिफेंस पर्सनल के लिए। बात करें इंडियन बैंक की, तो इंडियन बैंक में जो अकाउंट खुलता था वो है Indian bank Salaam special account for defence personnel. अब यहाँ पे कुछ एक बैंक मर्ज भी हो चुकी है जिनके बारे में आपको जानकारी होगी। यदि आपका अकाउंट उस बैंक में था जो बैंक किसी बड़े बैंक में मर्ज हो चुकी है और आपको इस स्कीम का फ़ायदा मिल रहा था तो वो फ़ायदा मिलता रहेगा। आपको अपना अकाउंट जहाँ पे अभी मेंटेन कर रहे हो वहाँ पे अप्रोच करना होता है। अब बात करें एचडीएफसी बैंक, तो एचडीएफसी बैंक की जो स्कीम का नाम है डिफेंस पर्सनल के लिए जो अकाउंट खुलता है डिफेंस सैलरी अकाउंट ऑनलाइन। और आईसीआईसीआई बैंक में जो सर्विंग सोल्जर है उनके लिए ICICI bank defence salary account और जो पेंशनर्स है उनके लिए स्कीम का नाम है डिफेंस पेंशन स्कीम अकाउंट। बात करें बैंक ऑफ बड़ौदा की, तो बैंक ऑफ बड़ौदा अपना जो अकाउंट खोलती है वो salary and pension solutions for Indian military personnel. और इसी प्रकार Axis bank Ultima defence salary account power salute, Union Bank of India union super salary account for defence oblique paramilitary personnels. Again मैं आपको बताता हूं कि जो बैंकें मर्ज हो चुकी है तो जिसमें मर्ज हुई है वो बैंक इस समय क्या स्कीम निकाल के रखी है वो आपको काम आएगी।
Kotak Mahindra bank salary account for uniformed forces, bank of India, bank of India Jai Jawan salary plus, Bandhan bank आपको देती है शौर्या सैलरी अकाउंट। इसी प्रकार Yes bank Yes Vijay exclusive, IndusInd bank salary account design for uniformed personnel, central bank of India Saint Prime, IDBI bank Indian army salary account, IDFC bank honour first defence account. अब इन बैंकों में कुछ एक बैंक ऐसे हैं जो केवल सैलरी अकाउंट खोलती है, पेंशनर्स को वो किसी भी प्रकार का अपने अकाउंट के ऊपर कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं देती है, लेकिन mostly bank salary plus pension account दोनों खोलती है जिनके ऊपर एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है। फाइनली आपको पता है कि अग्निवीर स्कीम आई थी तो कुल 11 बैंकों ने अग्निवीर जितने भी है उनके लिए अपनी तरफ से डिफेंस अकाउंट खोलने का प्रावधान रखा है। उसमें एक्स्ट्रा उनको ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी, पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस और डेबिट कार्ड के ऊपर कोई एनुअल मेंटेनेंस चार्जेज नहीं लेना, डिमांड ड्राफ्ट बनाने के ऊपर कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लेना। इसी प्रकार कई प्रकार की सुविधाएं जो है ये बैंकें अग्निवीर को देती है। तो ये बैंक है S B I, P N B, bank of Baroda, I D B I bank, I C I C I bank, H D F C bank, Axis bank, Yes bank, Kotak Mahindra bank, I D F C first bank और बंधन बैंक। अब आपको क्या करना है कि इन बैंकों के अंदर जो सैलरी और पेंशन अकाउंट है उसके लिए आपको कंसर्न बैंक की वेबसाइट को ओपन करना है। वहाँ पे आपको इस स्कीम को सर्च करना है और उसके बाद डिटेल जानकारी आपको वहाँ से लेनी है। हर एक बैंक अलग-अलग प्रकार की सुविधाएं देती है, कुछ कम तो कुछ ज़्यादा, और सबसे ज़्यादा जो सुविधा देती है वो देती है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, उसके बाद पंजाब नेशनल बैंक, फिर आईसीआईसीआई बैंक, उसके बाद एचडीएफसी बैंक, और इस प्रकार जो बैंक वाइज है वहाँ पे आपको सभी प्रकार की जो फैसिलिटीज़ एड ऑन दी जाती है डिफेंस सोल्जर्स और पेंशनर्स को, उसकी जानकारी मिल जाएगी। अब आपका अकाउंट किस बैंक में है उस बैंक में जाके अपने अकाउंट का स्टेटस आप जरूर चेक कर लें कि यदि आप सैलरीड है या सोल्जर हैं, सर्विस कर रहे हो तो आपका सर्विंग कोड होना चाहिए उसका, और आप यदि रिटायरमेंट आ चुके हो तो आपको अपने बैंक अकाउंट का जो आपका DSP Account है या कोई दूसरा बैंक पीएनबी रक्षक प्लस स्कीम के तहत है या हर बैंक का जो अलग-अलग स्कीम का नाम है, पैकेज का नाम है, उसके मुताबिक आपका अकाउंट पेंशनर कोड में चेंज होना चाहिए, तभी आपको ज़रूरत पड़ने पर उसका लाभ मिल पाएगा। हाल ही में आपने देखा होगा कि आर्मी हेडक्वार्टर की ओर से भी एक लेटर जारी किया गया है कि यदि कोई सर्विंग सोल्जर रिटायरमेंट आ जाता है तो आने के बाद अपना जो DSP Account या कोई दूसरा अकाउंट है डिफेंस पैकेज का, उसका जो पेंशन कोड है, जो कोड है उसका, तो वो सर्विंग से पेंशन में कन्वर्ट कराना जरूरी है, तभी आपको फ़ायदा मिल पाएगा, नहीं तो आपका जो भी क्लेम होगा वो रिजेक्ट हो सकता है या फिर क्लेम को पास होने में देरी हो सकती है। तो इस प्रकार मैंने आपको इस वीडियो में सभी बैंकों के जो डिफेंस अकाउंट है और पैकेज है उसके नाम बताएं, और हो सकता है कि आपका जो डाउट था कि मेरी बैंक में कौन सा पैकेज है वो क्लियर हो चुका होगा। ज़्यादा जानकारी के लिए आप उस कंसर्न बैंक की वेबसाइट के ऊपर विजिट कर सकते हो और पूरी जानकारी वहाँ से आप ले सकते हो। तो बने रहिए चैनल के साथ। जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।